Hi guys, welcome back to Optin Influencers. आप सभी का फिर से स्वागत है आज की अपडेट में। ये इकलौती ऐसी अपडेट होगी जिसमें आप लोगों को सारी नॉलेज मिल जाएगी, दिन भर में क्या हुआ है, कल क्या हुआ है, और ये इंपॉर्टेंट अपडेट हो सकती है। matic की बात करेंगे हम लोग इस वीडियो में और bitcoin की भी बात करेंगे, matic की बात करेंगे, तो बहुत कुछ न्यूज़ है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लो। वहाँ पर देखिए मैंने रून का चार्ट भी शेयर किया है और बेसिकली मैं वहाँ पर चीज़ें अपलोड करता हूँ ताकि आप लोगों को अपडेट मिलती रहे टाइम टू टाइम। सबसे पहले चलते हैं bitcoin में। चैनल को भी सब्सक्राइब करना if you are new to the channel. सबसे पहले <clears throat> bitcoin का देखते हैं। bitcoin का डेथ क्रॉस हुआ था, कब हुआ था? आज से एक दो तीन चार दिन पहले लगभग डेथ क्रॉस हो गया था। डेथ क्रॉस में 50 एम ए जो होती है वो 200 एम ए के नीचे आ जाती है, जैसा हमें दिख रहा है। 50 यानी ग्रीन वाली लाइन नीचे आ गई। अब नीचे आई है तो डेथ क्रॉस में मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, पिछले कुछ डेथ क्रॉस में जो नोटिस की मैंने पर्सनली वो ये है कि डेथ क्रॉस के बाद एक डंप आता है। डेथ क्रॉस के होते हुए एक डंप आता है, बट डेथ क्रॉस होने के बाद डेथ क्रॉस एक साइन होता है ताकि जितने भी रिटेलर जो भी बचे हैं कमज़ोर यानी वीक हैंड्स वाले, वो भी फ्लश आउट हो जाए। उनको हटाने के लिए डेथ क्रॉस एक तरह से काम करता है। और मैंने देखा है कि डेथ क्रॉस के बाद कुछ दिनों में प्राइस नीचे जाते जाते एक बॉटम बनाता है और बॉटम ही होता है, मतलब डेथ क्रॉस आना मेरे लिए एक अच्छा संकेत होता है कि डेथ क्रॉस जब आ जाता है तो उसके पास पता चलता है कि हाँ बॉटम यहीं आसपास ही कहीं होना चाहिए। मेरे ख्याल से डेथ क्रॉस आ, मैं आ, पक्का नहीं कह सकता हूँ, बट डेथ क्रॉस कई बार ऐसा भी हुआ कि बहुत ज़्यादा बेयर मार्केट की एंट्री करवा देता है। लेकिन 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 जो मेरा पर्सनल ओपिनियन है और ज़रूरी नहीं प्ले हो, वो यही है कि bitcoin का ये कुछ दिनों तक bitcoin नीचे आया, जो कि मैंने अपने पहले वीडियो में बताया भी था। इससे दो तीन दिन पहले जब मैंने डेथ क्रॉस की वीडियो बनाई थी तब मैंने आपको बताया था हो सकता है bitcoin की प्राइस 39 के फिर से आए, और एग्जैक्टली आज कितनी आई है bitcoin की प्राइस 41,400 आ भी गई। अब देखना बाकी ये है कि हम 39 को फिर रिविजिट करेंगे या फिर हायर हाई बनाते हुए ऊपर जाएंगे अगले कुछ दिनों में। मतलब मेरा जो समरी है एनालिसिस वो ये कहता है कि हम एक बॉटम फाइंड करेंगे, नीचे आएंगे, सारे जो ट्रेडर्स जो यहाँ पे बुलिश हो गए थे ऊपर जाने से, उनकी लेवरेज पोजीशंस लिक्विडेट होंगी या फिर बहुत से लोग जो होंगे वीक हैंड्स वो छोड़ के जाएंगे और वहीं से प्राइस ऊपर पंप लेगी। प्राइस का पहला आपको रेजिस्टेंस बताया मजबूत, तो आपको वॉल्यूम दिख रहा होगा 47,000 से लेकर 48,000 के आसपास। ये एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। इसके ऊपर जब हम आ जाएंगे तो एक अच्छा साइन होगा, और इसके ऊपर आने के बाद 50,000 के ऊपर आने के बाद हमें एक बुल मार्केट का फिर से संकेत मिल जाएगा कि बुल मार्केट फिर से आ रही है। अब बात करते हैं matic की। matic का मैंने आपको पिछली अपडेट में एक चीज़ बोली थी, 1.8 से लेकर 1.9, 1, 2.0, ये तीनों एक ऐसे नंबर हैं जिनके आसपास matic मिलता है। तो बहुत ही ज़्यादा अंडररेटेड, बहुत ही ज़्यादा जो है ओवरसोल्ड हो जाएगा, तभी हम बता रहे हैं। क्यों देखिए matic का क्यों मैं आपको बता रहा हूँ, matic की जो मार पड़ रही है, जो matic को वो पड़ रही है सिर्फ और सिर्फ मार्केट कंडीशंस को लेकर, यानी जो सेलिंग हो रही है या फिर जो मार्केट कंडीशंस बीटीसी ने बनाई है उसकी वजह से। इसलिए matic का जो परफेक्ट एक पोजीशन जो है वो आपकी बनती है 1.9 के पास, आपको दिख रही होगी पॉइंट ऑफ कंट्रोल है यहाँ पर 1.9 के आसपास आपको matic की पोजीशन बनती है। 2.0 के आसपास भी आपकी पोजीशन बनती है, आपको एंट्री ले लेनी चाहिए। और matic एक्यूमुलेट करना one of the best things होगी। ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, आज से कुछ दिन बाद जब हम अच्छे टर्म्स में होंगे या फिर बुरे टर्म्स जो भी होंगे, मैं आपको फिर से याद दिलाऊंगा कि matic की बाइंग मैंने आपको कहाँ पे बताई थी। इसलिए matic को उठाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं यहाँ पे कोई भी लेवरेज के यहाँ पर संकेत नहीं देता हूँ, तो लेवरेज वाला अपना खुद के भरोसे पे करिए करिए, लेवरेज मैं नहीं अभी सजेस्ट करता हूँ ऐसी मार्केट में। फिलहाल बात करते हैं हम लोग matic की। तो सबसे बड़ी न्यूज़ की बात कर लेते हैं। सबसे बड़ी न्यूज़ जो आज की है वो है polygon matic को लेकर, और वो है folks EIP 1559 is a few hours away from going live on the Polygon mainnet. The highly anticipated upgrade brings Matic burn and improves fee visibility. यानी matic जो है वो अब बर्न होने लगा है according like you know Ethereum. Ethereum की पिछली बार जब अपडेट आई थी लंदन हार्ड फोर्क, उसके बाद E I P fifty fifty nine में आपको याद होगा कि इथेरियम बर्निंग स्टार्ट हो गई थी। और इथेरियम बर्निंग यानी हर बार जब आप कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको थोड़ा बहुत इथेरियम फी फी के तौर पे बर्न करना पड़ता है, और ये इथेरियम कभी वापस नहीं आ सकता। तो बर्निंग का मतलब ये होता है कि जो हुए हैं वो जला दिए गए एक तरह से, वो अब कभी वापस नहीं आएंगे टोकन। तो कुल मिला के over time over time Polygon जो matic टोकन्स हैं जो इतने बिलियंस में हैं, I think तीन बिलियन है, तो वो बर्न होना स्टार्ट होंगे। और बर्न होना स्टार्ट होंगे इसका मतलब सप्लाई कम होगी, सप्लाई कम होगी तो प्राइस में बहुत ज़्यादा उछाल देखने को मिलेगा। यही इथेरियम साथ हुआ है, यही polygon matic साथ भी होना बाकी है। इसीलिए मैं बता रहा हूँ ये जो आज की न्यूज़ आई ये बहुत बड़ी न्यूज़ है, बहुत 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 बड़ी न्यूज़ है matic को लेकर। नेक्स्ट matic की बुलिश न्यूज़ जो है वो है प्लॉन्की टू। matic जो है काम कर रहा है जेड के स्नार्क्स पे, यानी इथेरियम कंपैटिबल स्नार्क। अब स्नार्क क्या होते हैं? Z K zero knowledge proof technology पे बना हुआ है। अगर आपको वीडियो नहीं आती, आपको नहीं समझ में आ रहा जेड के क्या है, स्नार्क क्या है, तो आपको उसको समझाने के लिए मैंने एक वीडियो बना दी है जीरो नॉलेज प्रूफ पे, कुछ ही दिन पहले पढ़ी है, तो चैनल की वीडियोज़ में जाके नीचे स्लाइड करना आपको मिल जाएगी। जीरो नॉलेज प्रूफ पे वर्क करता है ये, और इसमें क्या है कि प्राइवेसी टॉप पर रहती है और इथेरियम को सपोर्ट करेगा, और practical to and is practical to verify on Ethereum L one, L one पर वेरीफाई भी कर सकते हैं। इनक्रेडिबली फास्ट, अभी ये करता है दावा कि by far the fastest implementation available today to generate recursive proofs on a laptop. आप लैपटॉप पर प्रूफ जनरेट कर सकते हो कि आपने पेमेंट किया है, ट्रांसफ़र किया है, जो भी किया है, जीरो नॉलेज प्रूफ जो होते हैं उनको कर सकते हो Within point one seven seconds. तो बाई फार ये दुनिया का सबसे फास्टेस्ट माना गया। काफ़ी बुलिश न्यूज़ है, यहाँ पे नीचे समझाया भी गया है क्या है यूनिक फ्यूचर। प्लॉन्की टू को जो है रिलीज़ किया जा रहा है, world's fastest Z K scaling technology. Zero knowledge proof का सीज़न जैसे कि मैं बताता आ रहा हूँ, आएगा ज़रूर आएगा, और उसके कॉइन्स जो है हमने ऑप्टिन वर्स में बता भी दिए हैं कुछ लोगों को नए कॉइन्स। और उन अगर आपको ऑप्टिन वर्स ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, वहीं से जाना, ज्वाइन करने का आपको तरीका बता दिया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ को लेकर बात करें तो बाइनेंस ने के ने अलाउ कर दिया अपने यूज़र्स को now able to deposit and withdraw Ethereum to and from Arbitrum. यानी अगर आपने इथेरियम के स्केलिंग सोल्यूशन आर्बिट्रम पर इथेरियम ले रखा है या फिर यूएसडीसी कुछ भी ले रखा है और आप सोच रहे हो भैया बहुत फीस लगेगी उसको वापस एलेवन में भेजने में, पहले लेयर वन में, तो बहुत फीस कटेगी, और फीस कटेगी तो इथेरियम बहुत महंगा है, वैसे भी आपको पता है इथेरियम कितना महंगा है, तो आप आर्बिट्रम से डायरेक्ट बाइनेंस में भेज दो इथेरियम को अपने। यानी अब अब जो आपको नेटवर्क सेलेक्ट करना होगा वो ए आर सी ट्वेंटी नहीं, वो आपको सेलेक्ट करना होगा आर्बिट्रम, और डायरेक्टली आप इथेरियम को भेजोगे तो आपकी फ़ीस बहुत कम कटेगी। जितनी जितनी इथेरियम लेता है सत्तर अस्सी नब्बे डॉलर, मैंने ये किया है तो मैं बता रहा हूँ लगभग चार डॉलर पाँच डॉलर के आसपास फ़ीस कटती है, बहुत कम फीस कटती है। नेक्स्ट न्यूज़ को लेकर बात करें तो क्रिप्टो डॉट कॉम में एक हैक हुआ है पंद्रह मिलियन डॉलर्स का ब्रीच, जिसको लेकर क्रिप्टो डॉट कॉम ने कहा है कि वो अभी काम कर रहा है, कुछ समय में विड्रॉल्स वगैरह बंद कर दिए जाएंगे। तो सीईओ वगैरह सामने आए, बोला है कि भैया ऐसा हुआ है, यूज़र्स ने बोला है कि हमारे फंड्स के साथ कुछ गलत हो रहा है। Researchers PeckShield estimate that 15 million was stolen from exchange and mix through Tornado Cash. At least 4830 Ethereum जो है वो स्टोल कर दिए गए हैं from crypto dot com exchange. और ये बड़ी न्यूज़ है, बड़ी काफ़ी न्यूज़ है, सी आर ओ टोकन को ये अफेक्ट करेगी और बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसके पीछे होती हैं, इकलौता यही नहीं होता। तो एक तो ये अपडेट हो गई, I hope आपको समझ में आ गई हो। matic को आप पिक कर सकते हो, matic जेड के भी, भी अब तो वर्क कर रहा है। अब तो देखो एक जेड के का प्रूफ मिलेगा इसको, प्राइवेसी फोकस पे भी वर्क कर रहा है। दूसरा इसका टोकन बर्न हो रहा है। तीसरा हमारा ये रीज़न है कि ये इथेरियम का fastest growing layer two solution है। तो आपने देखा होगा लूपरिंग हो गया, बहुत सारे हैं, लेकिन matic टॉप पर आता है अभी। तो matic की ग्रोथ जो है ओवर टाइम होनी ही होनी है। और फिलहाल matic मुझे लगता है कि आप एक्यूमुलेट करोगे तो आपको पता चले। अब देखिए मैंने जो वीडियो बनाई है matic पे, ये फुल टू फुल रीज़न के साथ बनाई है, मैं आपको रीज़न बोला भी है, समझाया भी है। अब मैं हवा में बातें नहीं करता हूँ चैनल पर, और मैं यहाँ ही कोई चीज़ ऐसे फालतू में आकर बताता हूँ। जेड के पे वर्क करना matic के लिए one of the best things रहने वाली है, क्योंकि आगे बहुत काम आएगा। दूसरा बर्निंग मैकेनिज्म भी बहुत अच्छा है, इसकी वजह से सप्लाई कम होगी, डिमांड ज़्यादा होगी, ये भी हो गया। तो दोनों ही चीज़ें काफ़ी बुलिश हैं। ठीक है, तो that's it for today and I hope आपको अच्छा लगा अपडेट आज का। और बिल्कुल घबराना नहीं, bitcoin का चालीस हज़ार का लेवल या फिर थर्टी नाइन थाउजेंड जो भी लेवल है फ़िलहाल, इसके आसपास ही रहे तो अच्छा है। थर्टी एट से नीचे वो पैंतीस तीस अगर हम चले जाएंगे तो हमारे लिए बहुत खतरनाक होगा, बेयर मार्केट का संकेत होगा, ये पहले बता के जा रहा हूँ। इसलिए दुआ मनाओ कि हम यहीं पे रहें, थर्टी नाइन रहे, थर्टी एट रहे मैक्सिमम, ऐसे ही रहे, मतलब इसी रेंज के आसपास ही रहें तो ही सेफ है हमारे लिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.